Hello my beautiful people out there, this is Apoorva and you're watching to my channel Queen of Home. तो गाइज़ आज आप देख रहे होगे कि मैं कितने अच्छे से रेडी हुई हूँ। तो यस, यही हमारे वीडियो का टॉपिक है। आज मैंने शेयर किया है makeup look, Teej glam makeup look, क्योंकि कई लेडीज़ कहती हैं कि तीज के लिए कुछ स्पेशल हम करना चाहते हैं, बोर हो जाते हैं वही साड़ी वही नॉर्मल मेकअप देख देख कर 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 के। तो मैंने सोचा कुछ अलग करते हैं। तो इस बार मैंने पहना हुआ है लहंगा और ज्वेलरी में गले में मैंने बहुत ज़्यादा हैवी नहीं डाला है, बस थूसी पहना हुआ है और एक मंगलसूत्र है। झुमके के साथ मैंने थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट किया है, मैंने ये सहारे वाले झुमके पहने हैं जो कि मुझे बहुत ज़्यादा प्रिटी लग रहा है, और ये मैंने महाराष्ट्र नथ डाली हुई है। और चूड़ियों के साथ भी मैंने थोड़ा सा मिक्स एंड मैच किया है, बीच में लाख की चूड़ियाँ हैं और उसके साइड कांच की हैं और ये भी लाख की है। तो आई होप आपको मेरा ये लुक पसंद आ रहा होगा। तो बहुत ही सिंपल स्टेप से मैंने ये मेकअप किया और बहुत ही झटपट से हो जाता है। तो मैंने सोचा कि आपको मैं शेयर करती हूँ ताकि आप तीज से पहले ये वीडियो देखकर अच्छे से रेडी हो सको। सो येस, तो अगर आप एक्साइटेड हैं मेरा ये मेकअप लुक देखने के लिए, उसे सीखने के लिए, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एंड येस, अगर आपने अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, आप न्यू हैं हमारे चैनल पे, तो make sure subscribe to my channel, like my videos and share this link with friends. तो चलिए जल्दी से ब्यूटीफुल बनते हैं।
तो सबसे पहले हम अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करेंगे और मैं यहाँ पे पॉन्ड्स लाइट मॉइस्चराइज़र का यूज़ कर रही हूँ। ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट है और काफ़ी लाइट होता है, समर्स में भी आप उसे आराम से लगा सकते हो, बिल्कुल भी स्किन ऑयली नहीं होती। तो हमारा नेक्स्ट स्टेप है प्राइमर। प्राइमर किसी भी मेकअप का बेस होता है, आपको एक स्मूथ स्किन देता है जिसे आप अच्छे से मेकअप कर सको। तो यहाँ पे मैं सेवन सीज़ का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। ये 240 तक का आपको मार्केट में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा प्राइमर है और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में रहता है। तो प्राइमर हो गया हमारा। इसके बाद हम यूज़ करेंगे कलर करेक्टर। तो एन वाई बे का मेरा कलर करेक्टर है और उसके साथ ही कंसीलर है। तो ये जो कलर करेक्टर का शेड है मुझे थोड़ा डार्क लगता है, इसलिए मैं इसमें कंसीलर मिक्स करके उसे थोड़ा लाइट शेड बना के तब अप्लाई करती हूँ। अगर ज़्यादा ब्लैक एरिया है आपके फेस पे तो आप डार्क ऑरेंज भी यूज़ कर सकते हो। बेसिकली ये जो ऑरेंज कलर करेक्टर होता है गाइज़, वो हमारे ब्लैकनेस को कवर करने के लिए होता है और अगर आपके स्किन में रेडनेस है तो आप वहाँ पे ग्रीन कलर करेक्टर का यूज़ करेंगे। तो इवनली आप इसे स्प्रेड कर लेंगे। उसके बाद एक ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे। इसको मैंने डैम्प कर दिया है। डैम्प करने से मेरा मतलब होता है कि आप उसे पानी में डिप करो, फिर उसे स्क्वीज़ कर लो, तो वो अच्छे से एक्स्ट्रा जो भी प्रोडक्ट है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है और रेस्ट ऑफ द प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर देता है।
तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम अप्लाई करेंगे कंसीलर। तो ये भी मेरा एन वाई बे का है, मैंने पर्पल डॉट कॉम से लिया था। वैसे तो ये वन नाइन्टी फाइव का है, बट ऑफ़र में मुझे वन फोर्टी के करीब मिल गया था, तो काफ़ी सफिशेंट होता है। फिर हम देखें यहाँ पे लेंगे दूसरा ब्यूटी ब्लेंडर। उस ब्यूटी ब्लेंडर से हम नहीं उसे मिक्स करेंगे, नहीं ब्लेंड करेंगे, because उसमें ऑरेंज शेड लगा हुआ है और ये है क्रीम। तो हमेशा आपको डैब करना है किसी भी चीज़ को ब्लेंड करने के लिए, किसी भी चीज़ को अपने फेस पे अच्छा लुक देने के लिए आपको हमेशा ब्लेंड करना है, ड्रैग नहीं करना, ठीक है। तो मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था प्रोडक्ट अपने इनर एरिया में, तो फिर ये देखिए जिस साइड से हमने किया था हमने दूसरे साइड से अपने ब्लेंडर को यूज़ किया है ताकि उसका प्रोडक्ट हमारे आइज़ पे एक्स्ट्रा लग ना जाए। तो अच्छे से आपको ब्लेंड करना है जिससे थोड़ी स्किन इवन हो जाए। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का sapphire loose powder, translucent powder. तो ये क्या है, आपका जो भी आपने कंसीलर लगाया है उसको अच्छे से सेट कर देगा। दो मिनट रखने के बाद आपको एक क्लीन ब्रश से उसको एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को हटा देना है और आपका जो है वो सेट हो जाएगा। इसके बाद हम मिस्ट यूज़ करेंगे, मेकअप फिक्सर यूज़ करेंगे। मेरा है स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर। और यहाँ पर हम यूज़ करेंगे बोरो प्लस। आप कोई भी लिप बाम यूज़ कर सकते हो अपने लिप को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। तो अब बारी आती है फाउंडेशन की। मेरा फाउंडेशन जो है वो है Lakme nine to five primer plus foundation matte. ये फोर फिफ्टी का राउंड मुझे मार्केट में मिल गया था और काफ़ी अच्छा है ये, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, काफ़ी नेचुरल लुक आपके फेस में ये देता है। तो पूरे स्किन में हम डॉट डॉट करके इसको अप्लाई करेंगे। फाउंडेशन का अगर मैं शेड बताऊं तो ये है W one twenty warm cream. अगर आपका स्किन टोन मेरे जैसा है तो आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा, आप इसे परचेज़ कर सकते हो। और ये देखिए ये मेरा फाउंडेशन ब्रश है, इससे मैं रोटेट करते हुए पूरे फाउंडेशन को अपने फेस पे स्प्रेड कर रही हूँ। तो गाइज़ अगर आप चाहते हैं कि आपका मेकअप एकदम प्रोफेशनल लगे और काफ़ी स्मूथ लगे तो एक जो है टिप्स वो आप हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी स्टेप हो, कंसीलिंग हो, कलर करेक्टर हो और फाउंडेशन हो, कुछ भी आप कर रहे हो उसकी ब्लेंडिंग आपको अच्छे से करनी है, क्योंकि ब्लेंडिंग करने से आपका एक्सेस प्रोडक्ट जो है वो बाहर निकल जाता है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया था, पर मुझे लग रहा था कुछ एक्स्ट्रा प्रोडक्ट रह ना जाए, इसलिए मैं एक दूसरे ब्यूटी ब्लेंडर से अपने फेस को डैप कर रही हूँ ताकि वो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट निकल जाए। और ये देखिए कंटूरिंग के लिए मैं अपनी ब्राउन लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर। और जिस भी एरिया में आपको लगता है कि वहाँ पे शेप आपका सही होना चाहिए, आप उसे हाईलाइट करना चाहते हो, एक शेप देना चाहते हो, तो वहाँ पर आप जो है कॉन्ट्योरिंग कर सकते हो।
तो मैं अलग से कॉन्ट्यूरिंग पैलेट या स्टिक का यूज़ नहीं करती, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मेकअप यूज़ नहीं करती हूँ, ओकेजनली करती हूँ। तो ब्राउन लिपस्टिक से मेरा काम हो जाता है। I hope आपका भी हो जाए। और अगर आप पैलेट ख़रीदना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप जा सकते हो। तो नोज़ के पास भी हमने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, उसी जो पाउडर हमारा था ट्रांसलूसेंट पाउडर, उससे अपने फेस को पूरी तरह से सेट करेंगे। तो अब हम करेंगे आई मेकअप। आई मेकअप के लिए मैं हल्का सा ऑरेंज का लाइट शेड ले रही हूँ और अपने क्रीज़ पे अप्लाई कर रही हूँ। इसी मोशन में, जिस मोशन में मैंने ब्रश घुमाया है उसी मोशन में आपको भी क्रीज़ पे ये अप्लाई करना है। कोई भी आप लाइट शेड ले सकते हो क्रीज़ पे अप्लाई करने के लिए। फिर इसके बाद मैं हल्का सा पिंक का डार्क शेड या आप मजेंटा कलर कह सकते हो उसको आईलिड्स पर लगा रही हूँ और फिर उसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे। सर्कुलर मोशन में, इनवर्स डायरेक्शन में, बाहर आपको नहीं ले जाना है, अदरवाइज़ वो फैल जाएगा और बिल्कुल भी क्लीन लुक नहीं आएगा। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कितना अच्छा हम ब्लेंड कर रहे हैं आई शेडो को भी। अच्छे से आपको ब्लेंड करना है। उसके बाद हम कोई ग्लिटर शेड लेंगे। ये मैंने कॉपर का ग्लिटर शेड लिया है और सेंटर पर उसको फिक्स कर दिया है और हल्का सा ब्लेंडिंग करूँगी मैं यहाँ पर, ज़्यादा नहीं क्योंकि ग्लिटर है, बहुत ज़्यादा ब्लेंड होता नहीं है ये। तो बस पूरे आईलिड्स पे ये लग जाए, बस उतना ही मैं ब्लेंड करूँगी। और हल्का सा डार्क शेड लेकर मैं अब साइड में जो भी मेरे आई शेडो का साइड वाला पोर्शन है उसको थोड़ा सा कवर करूँगी। जैसे मैंने यहाँ पे ब्राउन लिया है, हल्का सा आईलिड्स के नीचे और साइड कॉर्नर पर इनवर्ड डायरेक्शन में हम इसे प्लेस करेंगे इस तरह से। तो अब हम अप्लाई करेंगे काजल, और काजल है मेरा एन वाई बे का the big apple of my eye. ये भी मैंने पर्पल डॉट कॉम से मंगाया है, पर अब अमेज़ोन में भी ये अवेलेबल है। तो मैंने इसका कॉम्बो मंगाया था, प्राइस इसका था शायद वन फोर्टी या वन फिफ्टी, तो कॉम्बो में आपको काफ़ी सस्ता पड़ जाता है। तो ये देखिए मैंने काजल किस तरह से अप्लाई किया है। जो मेरी हाफ आई है, लो लिड्स जो हैं, उसमें मैंने डार्क काजल अप्लाई किया है और ऊपर मैंने काजल अप्लाई किया है, आगे के साइड मैंने काजल अप्लाई नहीं किया है। तो अब चलिए लाइनर की बारी है और ये है लैक्मे का आईलाइनर वाटरप्रूफ। नॉर्मली ये आपको वन ट्वेंटी का मिल जाएगा मार्केट में, और इससे हम आईलाइनर ड्रॉ करेंगे इस तरह से, आप देख सकते हो। आप विंग्स वाले लाइनर भी लगा सकते हो, पर मैंने ज़्यादा विंग्स नहीं बनाए हैं।
तो ये मैंने अपने पुराने वाले पैलेट से जो है ब्लश लिया है और हल्का पिंक कलर का ब्लश मैंने लिया है। तो इसे हम अपने चीक बोन पे अप्लाई करेंगे अपवर्ड्स डायरेक्शन में और हल्का सा चिन में भी अप्लाई करेंगे। तो ये है मेरा एम ए सी का हाइलाइटर, पाउडर फॉर्म में है ये, रोल ऑन है बट पाउडर फॉर्म में है, तो अप्लाई करने में काफ़ी अच्छा होता है। मैं इसी को यूज़ करती हूँ और अपने हाथ से ही मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। और एक ब्रश लूँगी और अपने इनर कॉर्नर में आइज़ के इसको प्लेस करूँगी। इसमें हमें ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है, बस उसे प्लेस करना है। ध्यान दीजिएगा कि ये बहुत ज़्यादा ना हो जाए, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा शाइन करता है। तो अब हम चलते हैं लिपस्टिक की तरफ और मैं यूज़ कर रही हूँ हुडा ब्यूटी की एक डार्क पिंक, या आप कह सकते हो चुकंदर के कलर की लिपस्टिक, बहुत ही प्यारी है, in the shade one nine इसका नंबर है। तो आप ये भी ले सकते हो, काफ़ी अच्छा इसका टेक्सचर रहता है, ट्रांसफ़र प्रूफ है, प्योर मैट है, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी होती है इस लिपस्टिक की और बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होती है। तो ये देखिए मैं अब डालने जा रही हूँ झुमके और उसमें लगा रही हूँ सहारा। इसके बाद मैं धीरे धीरे सारा जो भी मेरी ज्वेलरीज़ है वो पहन लूँगी, फिर मैं आपको दिखाऊँगी मेरा मेकअप लुक कि लास्ट लुक हमारा कैसा आता है। सो।